अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा टॉपिक है डीलिंग विद फेलियर्स। वो बच्चे जो कि फेलियर्स की वजह से अपने माँ बाप से बात नहीं कर पाते या माँ बाप उनसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, वो किस तरह से आगे बढ़ें, वो किस तरह से समझाएं, किस तरह से बताएं। और इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर Haseeb khan, जो कि एक राइटर हैं, एक्टर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। हसीब, मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि failure के हवाले से, क्योंकि आपका ताल्लुक स्टूडेंट से है बड़े अरसे से, बच्चे, फिर उसके बाद आपके अपने बच्चे भी हैं और आप भी बच्चे रह चुके हैं, तो
जी। और अभी भी कहीं ना कहीं बच्चा है जी दिल में, कहीं ना कहीं ज़िंदगी में वो भी चल रहा होता है।
जो फुदक फुदक के निकल,
हाँ जी, जो उसको संभालना पड़ता है कि यार ऐसे ना करो।
तो failure आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे?
अब अब मेरे हिसाब से failure is related to expectations. Whatever the parents expect from a child, और वो अगर चीज़ नहीं कर पा रहा और वो uh, जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो कंपैरिजन के साथ भी आ जाती हैं। फॉर एग्जांपल, अगर uh, तीन बच्चे हैं तो तीन बच्चे शायद डिफरेंट होंगे, बिकॉज अगर आप अ, दुनिया में देखें तो आठ अरब लोग हैं, तो हर एक का थंब प्रिंट और आई बॉल डिफरेंट है। तो इसका मतलब है कि आपके बच्चे में, तीनों बच्चों में कोई ना कोई एक यूनिक सेलिंग पॉइंट है जो that they need to explore, और आप एज पेरेंट्स आपको वो एक्सप्लोर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप अगर ये कहते हैं कि नहीं, अ, क्योंकि एक ग्रेड लेना सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और नंबर वन आना बहुत ज़रूरी है, तो इस वजह से वो जो एक्सपेक्टेशंस हैं उससे वो प्रेशर बढ़ता जाता है, और उस प्रेशर की वजह से जब वो बच्चा काम नहीं कर सकता और वो उनको कंपेयर करने लग जाते हैं किसी और बच्चे के साथ, तो वो चीज़ ख़राब हो जाती है। एग्जाम्पल आपको दे देता हूँ जी, अ, मेरी फुफ्फो की बेटी थी जी, और मेरे जहाँ पे चालीस परसेंट या पचास परसेंट नंबर आ रहे होते थे, उस बीबी के नाइन्टी फोर परसेंट नंबर आते थे जी।
वाह,
और हम अगर फर्स्ट डिवीजन अगर हम भी कभी हमने ले ली तो अब्बा को दिखाया कि जी फर्स्ट डिवीजन, ने कहा नहीं तेरी फुफ्फो की बेटी के जो हैं वो इस वक्त उसके नाइन्टी फोर परसेंट आए हैं। तो अब्बू ने, हम बहावलपुर से थे तो अब्बू बुज्जे दिया करते थे कि मतलब फ़ारग तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ नहीं होता।
बस।
लेकिन किस्मत की सितम ज़रीफ़ी देखें जी कि उसका जो बेटा है मेरी फुफ्फो की बेटी का, उसका आइडियल मैं हूँ।
<laughs> तो वो कहता है मुझे हसीब मामू की तरह होना है कि हसीब मामू के मुझे क्रिएटिव होना है, बात करनी है, एक्टिंग की तरफ आना है। हालांकि वो दोनों माँ बाप बहुत पढ़े लिखे इंजीनियर्स हैं, लेकिन आपके बच्चे को आप उस तरह से इंस्पायर नहीं कर सके, but there ought to be something different. वो बच्चा कुछ और चीज़ चाहता था। तो हमारे हिसाब से हमें जितने भी पेरेंट्स हैं वो ये failure सिर्फ बच्चों का देखते हैं on the basis of marks. I don't believe in that कि आपको वो मार्क्स नहीं देखने चाहिए। मैं एक ऑन अ लाइटर नोट हमेशा ये बात करता हूँ, life is not about being number one, life is all about being the only one. So you need to be that only one in your life. तो आपका बच्चा वो ओनली वन है जिसको आपने ग्रूम करके दुनिया को दिखाना है कि मेरा बच्चा दुनिया से यूनिक है। तो वो एक ये लाइन है जी, और दूसरी थी be you, the world will adjust. हमारे लिए हमारे लिए जो कॉन्टेक्स्ट है ना, हम कहते हैं दुनिया जैसे हो जाओ, तो हम मैं ये कॉन्टेक्स्ट कहता हूं कि दुनिया को अपने जैसा कर लो।
जैसे बना लो, बिल्कुल।
तो जो आपको आता है आप इतने यूनिक हो जाएं कि आपके काम को दुनिया कहे कि यार जो ये कर रहा है हम भी ये करते हैं।
हाँ, लेकिन आपने तो बताया था आप मैट्रिक में चार दफ़ा फेल हुए थे।
आ, नहीं जी, कोशिश मैंने की थी चार दफ़ा भी लेकिन लेकिन हो नहीं पाया। वो सिर्फ ये था कि नंबर बहुत कम आए। आ, मतलब फर्स्ट डिवीजन तो आ गई थी, सिक्सटी परसेंट नंबर थे, लेकिन अम्मी अब्बू वही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि नाइन्टी परसेंट नंबर आएंगे या कोई एट्टी परसेंट नंबर आएंगे, वो नहीं आए थे। तो जी, वो अब्बा अब्बा मुझे इस बात पे हमेशा ज़लील करते थे कि वो मेरा नाम उन्होंने जी मोहम्मद बिन कासिम रखा हुआ, मेरा पूरा नाम हसीब मोहम्मद बिन कासिम ख़ान है।
चलो मगर फिर भी एक ये तो तसल्ली है ना।
तो वो मुझे कहते थे कि जी मोहम्मद बिन कासिम ने सत्रह साल की उम्र में सिंध फतह कर लिया था और मेरे बेटे से मैट्रिक नहीं हो रहा। तो वो <laughs> शायद माँ बाप बड़े बड़े नाम भी इसी वजह से रखते थे कि ये टेंशन होती है। एक और चीज़ थी जी, अब्बा का बड़ा ख्वाहिश थी कि मैं सी एस एस करूँ, मैं भी और मेरा भाई भी। हमने हुई सी एस एस हो सका, एलोकेशन नहीं हुई, या भाई ने तो अटेम्प्ट भी नहीं किया, लेकिन मुझे ये लगा कि माँ बाप के अपने ख्वाब होते हैं और बच्चों के अपने होते हैं, और जब आप माँ बाप के ख्वाब पूरे करने लग जाते हैं तो आपका ख्वाबों का टाइम ज़रा थोड़ा सा आगे चला जाता है। मतलब अगर आप अठारह साल से लेकर तीस साल तक अपने माँ बाप का ख्वाब पूरा किया है तो फिर आप तीस साल से अपने ख्वाबों की तरफ भागने की कोशिश करेंगे। This is wrong. तो माँ बाप के अपने ख्वाब वो खुद ही पूरे कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो इसकी वजह से फेलियर्स मेरा ख्याल है कि कम हो जाएंगे ज़िंदगी के अंदर। That's what I believe.
तो हाँ, सो parenting बहुत इम्पोर्टेंट होती है for for the parents to recognize.
एक और चीज़ अपा जो पेरेंट्स के ऊपर मैं बात कहता हूँ, मैं कहता हूँ अगर आप अपने बच्चों को टाइम नहीं दे रहे तो कोई और दे रहा। तो you just need to identify that particular thing. तीन सीज हैं जी जो मैं अ, समझता हूँ कि बच्चों के साथ parenting में आना चाहिए। एक तो केयर है, वो कहते हैं कि जी अ, उनको सोने का निवाला खिलाओ और देखो शेर की आंख से, जो ये पिछली सदी के अब्बा का था, आजकल के तो वो बहुत दोस्ती यारी वाला काम हो गया। दूसरी चीज़ ये है कि कम्युनिकेट करें पेरेंट्स बच्चों के साथ।
Whatever comes to your mind, आप वो होने चाहिए पेरेंट जो कि रिएक्टिव ना हो। कि अगर एक बच्चे ने गलती कर ली है और एक बच्चा कोई फॉर फॉर एग्जांपल सिगरेट पीते हुए पकड़ा गया है और आप ये कह रहे हैं तुम तो ख़राब हो तुम्हारा, उन्होंने कहा यार क्यों पी रहे थे? क्योंकि जब आपको वाई समझ आ जाता है ना जी, तो हाउ बहुत क्लियर हो जाता। तो आपकी ज़िंदगी का उनको वो उसका प्रॉब्लम का वाई अगर आपको समझ आ गया तो फिर आप उनको कोई मशवरा भी दे सकते हैं। डायग्नोज ठीक हुआ हो तो फिर आप उनको मशवरे अच्छे दिए जा सकते हैं।
इलाज हो जाता,
तो वो कम्युनिकेट है जी। और तीसरी चीज़ है कमिटमेंट टू अ कॉज, कि आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। मकसद क्या है कि जी मुझे यहाँ तक पहुँचना है, तो उस पहुँचने में अपने बच्चे की मदद करना।
मदद करें। और ये भी ज़रूरी नहीं होता ना हसीब के हर बच्चा या हर स्टूडेंट जो है वो अपने गोल्स और टारगेट को अचीव कर लेता है।
नहीं, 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 बिल, बिल्कुल आप सही कह रही हैं।
You know I थिंक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि they realized and they are actually going towards that and you know on their way वो डिटर कर सकते हैं to another better maybe option.
एक वो फेल का ना जी नॉर्मली एक बताते हैं, वो बहुत सा आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा, फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग। अब when you when you learn certain things, तो आप कोई लोग हैं जो एक ही दफ़ा में सीख जाते हैं, कोई लोग हैं जो कि शायद दस दफ़ा या बीस दफ़ा में करके उनको समझ नहीं आता। अगर आप उनको कहें कि यार कोई एक लाइन अच्छी सी लगा के दिखा दो, तो वो आपको शायद बहुत अच्छे तरीके से बता दे। कोई कहता है कि यार तुम कम्युनिकेट अच्छा कर सकते हो, तो वो कम्युनिकेशन की तरफ आ जाए। हमें सिर्फ अपने बच्चों को जो पहले दस साल हैं वो आइडेंटिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो क्या करना चाहता है। हमारे साथ होता ये है आपा कि हम पहले, मैं नॉर्मली मतलब फिफ्टी उम्र हो गई जी, पचास साल हो गए, तो इन पचास सालों में मुझे लगता है कि पहले दस साल हम ऑब्जर्व करते हैं, हम अपने अम्मा अब्बा को देखते हैं, चाचों को देखते हैं, साथ पास लोगों को देखते हैं, तो हमारी पर्सनालिटी उसी तरह डेवलप होती है। दूसरे जो दस साल हैं वो हम एक्सप्लोर करते हैं, हम एक्सप्लोर करते हैं ऑन द बेसिस कि हमारे अंदर फिजिकल चेंजेस आ रहे होते हैं, हम और हम देख रहे होते हैं। लड़कियों को शायद बताने के लिए उनकी अम्मा होती हैं, लड़कों को बताने के लिए उनके अब्बा नहीं होते, लड़कों को बताने के लिए उनके दोस्त होते हैं जो साथ बेंच पे बैठे होते हैं, और वो हिट एंड ट्रायल मेथड से एक दूसरे की बातों को समझ रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनको आगे आकर अपनी जो अठारह साल के बाद की ज़िंदगी है, जो रिलेशनशिप्स डेवलप करते हैं, उसमें भी उनको प्रॉब्लम्स होने लग जाती हैं, क्योंकि उनको कुछ समझाने वाला नहीं है। तो उनके साथ वो प्रॉब्लम्स, वो दूसरा फेज़ आया जी। तीसरा, इक्कीस से तीस साल की अगर उम्र में बच्चे हैं तो वो एक्सपीरियंस करते हैं, आपने ये भी सीख लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, सब कुछ करते जाते हैं आप। और उसके बाद जो तीस साल के जब आप होते हैं तो आपको ये लगता है कि नहीं, मुझे दुनिया को बताना है कि मैं क्यों आया था। तो उसके बाद फिर आप मार्केट, फिर आप मार्केट करने लग जाते हैं।
फिर वो एक
And when you reach forty, तो उसको आपको फिर जब you look back and you find out कि ये सब तो करना ही नहीं था, आपने फैसिलिटेट करने के लिए आए थे, आप वैल्यू ऐड करने के लिए आए थे दुनिया में, कितनी वैल्यू ऐड की, कितनी फैसिलिटेशन की, नोबडी टॉक्स अबाउट दैट. और हम बच्चों को पहले कहते हैं केयर, बेटा शेयरिंग इज केयरिंग, और उसके बाद हम ग्यारहवें साल के बाद बच्चे को कहते हैं बेटा सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, तो where where is that sharing thing?
Where is that sharing now? हाँ।
तो आप किसी को धक्का दें और दुनिया बेटा चाहती है कि आप दुनिया धक्का देकर आप सरवाइव करें। अब आप जब बच्चे को वही चीज़ समझाएंगे तो ख़राब हो जाएगा। मैं अ, वो बहुत से मेरे स्टूडेंट्स हैं जो इस बात को जानते हैं, वो कहते हैं जब दुनिया में बच्चा पैदा होता है तो हम उसको ना प्यार करना सिखाते हैं कि इधर पारी कर दो बेटा, इधर पारी कर दो। जब बच्चा हमारा माँ बाप जब बच्चा प्यार करना सीख जाता है तो फिर माँ बाप कहते हैं मैं तेरी लत्तां बांध देनी इनको तो प्यार की थे। <laughs> तो हमारे तो हमारे लिए हमें माँ बाप को भी खुद समझ नहीं आ रही होती कि बच्चों को किस एज पे कैसे रोकना है और क्या बात करनी है। मैं जब टीन्स में था जी तो मेरे अब्बा से मैंने बहुत मार खाई हुई है। मेरा बेटा जब टीन्स में आया तो मैंने उसको मारा नहीं है। मैंने कहा अच्छा let's sit down and communicate. मुझे आ, मुझे बहुत गुस्सा चढ़ता है बाबा मैं क्या करूं? तो मैंने कहा यार रिलैक्स। मुझे मेरी आमना मेरी बेटी का नाम है, तो मैं कह रही आमना की बात पे मुझे बहुत गुस्सा चढ़ते हैं, मैं क्या करूं? मैंने कहा अच्छा पाँच तक गिन लिया करो और उसके बाद सोचा करो कि क्या मुझे ये बात करनी चाहिए या नहीं। नहीं इतना टाइम नहीं होता मेरे पास, <laughs> मैंने उसको बोलना है। तो वो बोलते बोलते चीज़ें बड़ी परेशानी वाली हो जाती हैं कि उनको समझाना बहुत इम्पोर्टेंट और एक एक करके समझाना पड़ता है आपको कि इकट्ठे बैठ के, हाँ जी, क्योंकि बेटे को एक अलग माइंडसेट से समझाना है, बेटी को एक अलग माइंडसेट से समझाना है।
क्योंकि हर इंडिविजुअल है ना।
तो वो जो माइंडसेट आपके चेंज होते हैं, अब बेटी का failure है तो बेटी के failure में उसको confidence देना बहुत ज़रूरी है। और बेटी और बहुत से बच्चे आप ये कहते हैं कि हम तो इतने अच्छे ही नहीं हैं, हम तो खूबसूरत ही नहीं हैं, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते। तो व्हेन ये है कि आप शीशे में खड़े होते हैं तो शीशे में देखते हैं कि यार आप सबसे पहले तो आपका पहला सबक ही यही है कि अपने आप से प्यार करें। कि शीशे में देख के कहते हैं अरे वाह यार बहुत अच्छे लग रहे हो तुम, एक्सीलेंट। तो आपने जब ये चीज़ कही तो आपकी बॉडी वही चीज़ आपको समझाएगी और आप उसी तरह ही अपनी ज़िंदगी में चलते जाएंगे।
So the positivity in every action.
That that is every action जी। और वो कहते हैं you need to see the brighter side of things.
Hmm.
मैं अर्ज़ किया था आपको मेरे अभी बेटे के मार्क्स आए तो वो ए से लेकर ई तक ओ लेवल्स में सारे नंबर माशाअल्लाह। उसने कहा कि मैं एक ग्रेड पे बिलीव नहीं करता, मैं हर ग्रेड पे बिलीव करता हूँ। उसने सारे ग्रेड्स लिए। तो जब उसने ग्रेड लिए तो he was down and he said कि यार बाबा I didn't come up to your expectations. तो मैं कहा नहीं यार इट्स ओके, कोई बात नहीं, you had two A stars, तो वो दो ए स्टार्स हैं उसको सेलिब्रेट करते हैं। अगर वो सेलिब्रेट करेंगे, मैंने कहा होता क्या है कि आपने जो चीज़ अच्छी की होती है माँ बाप उसको सेलिब्रेट नहीं करते। और माँ बाप जो वही वाली बात है जो इशफाक अहमद साहब कहते थे कि एक कागज़ के ऊपर अगर आपने सफ़ेद कागज़ है और एक काला नुक्ता लगेगा तो सब वो काला नुक्ता देखते रहेंगे, जो पूरी सफ़ेदी है वो नोबडी टॉक्स अबाउट दैट. तो आपके बच्चे में एक चीज़ जो नेगेटिव है उसको छोड़कर अगर आप वो सिर्फ वो एक नेगेटिव जो पॉजिटिव बातों को पकड़ लें तो मेरा ख्याल है कि चीज़ ज़्यादा बेहतर हो जाती है। और हमें एक्सपेक्टेशंस लगानी ही नहीं चाहिए जी। मेरे बेटे को एक और बात की, मैंने कहा बेटा आपने पढ़ा नहीं इस वजह से नंबर नहीं आए।
सिंपल सी बात है, अगर आप पढ़ते तो नंबर आ जाते। तो बात यह है कि आपको पता, मेरी अम्मा कहा करती थी जी आपके 24 घंटे हैं ज़िंदगी में, एक दिन में, तो 24 घंटे का मतलब यह है कि 8 घंटे सोना, 8 घंटे अपना काम करना और 8 घंटे जो दिल चाहता है वो करना। दिस इज़ व्हाट, वो आपका फ्रेंड्स, family, हॉबीज़, वो सब चीज़ आप करते हैं। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, या तो 16-16 घंटे काम कर रहे होते हैं या, या आप 16-16 घंटे सो रहे होते हैं।
हाँ, या
तो मैं उनको एक बात कहता हूँ कि एक बच्चा कहे कि जी मैं टॉप किया तो मैं 16 घंटे पढ़ता था, तो मैं <laughs> उनको कहता हूँ क्यों भाई, क्यों पढ़ते थे? तुम्हारे पास 8 घंटे थे, 8 घंटे में से पढ़ना था ना तुमने। 8 घंटे में पढ़ के तुम लोगों को बताते कि हाँ यार मैंने ये भी किया, उसके बाद मैंने अपनी हॉबीज भी देखी, मैंने बाकी चीज़ों को भी इंजॉय किया, तो इस वजह से मैं यहाँ तक आया। 360 डिग्री की पर्सनालिटी बनाए ना। आप सिर्फ एक पढ़ाई करके बैठे हुए हैं और आप सब कहते हैं कि जी मेरा बच्चा जो है जी वो बहुत कमाल है और बड़ा पढ़ाकू बच्चा है। When it comes to social interactions, he is zero. When it comes to communicating with people, he is zero. When it comes to respecting people, he is zero.
तो ये सारी जो ज़ीरो वाली जो सिचुएशन आ गई है, उसमें पेरेंट्स का आपने बताया कि एक हाथ तो बहुत ज़रूरी है कि वो उनको समझाएं, उनको समझें, फिर असातिज़ा का आ जाता है, ठीक है।
जी। जी।
आई थिंक आपके स्टूडेंट्स तो बहुत लकी होंगे कि आपको आप मिल, उन बच्चों को आप जैसे उस्ताद मिल गए, which is you know so
अ, मेरा ना सिर्फ पापा एक, एक कंसिडरेशन होती है अपने स्टूडेंट्स के साथ ख़ास तौर पे, तो मैं उनको कहता हूँ यार आप जब तक दिल की बात नहीं करेंगे ना किसी से तो आपको उसका सोल्यूशन नहीं मिलेगा। और लोग ज़्यादातर टीचर्स क्या करते हैं, टीचर्स जज करते हैं, लोग भी जज करते हैं, पेरेंट्स भी जजिंग पे आ जाते हैं। They don't think about the their children कि यार इससे मेरे बच्चे की क्या बनेगी। मैंने एक दफ़ा अपने मैं गुस्से में था जी, किसी और बात पे गुस्से पे था, तो मैंने अपने बेटे को कहा, या मैंने कहा यार तू मेरे से बात ना किया कर, ख़त्म हो जा। तो चुप हो गया। 5 मिनट के बाद मुझे आया तो मुझे कहता है यू वर रूड। मैं कहा यार आई एम सॉरी। तो अब वो ये था, मैं कभी भी अब अपने अब्बा को ये नहीं कह सकता था यू वर रूड। तो उन्होंने कहा कि दो और लगानी थी कि तेरी ऐसी की तैसी, बाप को बोलता है यू वर रूड, ठा ठा ठा। तो वो हमें, हमें तो उसी तरह, और मुझे अब लगता है कि मेरे जैसे बच्चे को मार ही पड़ती थी शायद मैं सीधा रहता, वरना अगर मुझे प्यार मिल रहा होता तो मैं कभी भी मैं किसी और कामों में निकल जाता। लेकिन वो मार मेरे लिए ज़रूरी थी। लेकिन आज के बच्चों के लिए, अ, गुफ्तगू करना ज़रूरी है, रीजनिंग, उनको रीज़न देंगे, क्योंकि आप देखें ना, आप ओ लेवल्स के अंदर, ए लेवल्स में आपका पढ़ाई भी सारी रीजनिंग के ऊपर है कि आप रीज़न दे दें, why are you saying that.
रीजनिंग, logic.
तो जब आपने उसको उसकी रीज़न दी और दूसरे ने कहा हाँ हम इसको मानते हैं, तो दैट्स फाइन। मतलब आपका देखें, अगर सक्सेस, अ, 10 को कहते हैं, 10 को सक्सेस कह रहे हैं, तो एट प्लस टू भी सक्सेस टेन बनता है, फाइव प्लस फाइव भी टेन बनता है, ठीक है जी। उसके बाद ट्वेंटी डिवाइडेड बाय टू भी टेन बनता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि सक्सेस सिर्फ नंबर को कहते हैं। मतलब आप, मैंने अपने बेटे को कहा था I don't need an intelligent son, I need a respectful son, क्योंकि आपकी वजह से अगर कोई आपकी किसी हरकत को देख के कहता है कि यार तुम्हारे माँ बाप ने तरबियत बहुत अच्छी की है, it makes me proud, it makes me, मुझे ये ज़रूरत नहीं है कि मेरा बच्चा बहुत कमाल कर दिया उसने इतने ग्रेड्स ले लिए, डजंट मैटर।
दिल खुश हो जाए। हाँ। लेकिन क्या आ, क्योंकि आप ऑब्वियसली एजुकेशनल फील्ड में एज अ उस्ताद आपका एक टारगेट होता है ना कि मेरे क्लास में दस बच्चे हैं और दस के दस बच्चे जो हैं कम अज़ failure की बात नहीं हो रही कि वो सब के सब अच्छे ग्रेड से पास हों, ठीक है ना।
जी हाँ बात बिल्कुल ऐसी।
अब ये जो चीज़ है ये भी तो आप एज अ Teacher उनके अंदर इनकलकेट कर रहे हैं, which is wrong.
हाँ नहीं जी, आ, पास होने का जो मकसद है वो ये है कि मैंने हर एक को ये कहता हूँ कि यार आपने ना रुकना नहीं है। देखें life is about moving on, चलने का नाम है। अगर पानी आप देखें, अगर ईसीजी है तो ईसीजी सीधी हो जाए तो हम ख़त्म है। तो जो उतार चढ़ाव है ज़िंदगी का वो हमारी ईसीजी को डेवलप करता है that we are alive. तो यही उतार चढ़ाव ही ये डेवलप कर रहा है कि आप अलाइव हैं और आपको सिर्फ पास होना है और आगे निकल जाना है।
तो ऐसे बच्चे जो कि सिर्फ पास करके आगे निकल रहे हैं, उनका फ्यूचर ज़िंदगी में
हम्म। देखें आ, उनके पास भी कोई ना कोई एक एक्सप्लोरेशन है जी, अपने आप को वो कैसे डिफाइन कर रहे हैं और वो कैसे समझ रहे हैं। देखें एक अभी कोर्स है, मुझे आ, किसी ने बताया कि जी मैथमेटिक्स है या फॉर एग्जांपल साइंस है, या अगर आप इंग्लिश की बात करते हैं, कंटेंट डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, ये वो चीज़ें जो आपको school से पढ़ाई जाती हैं। अब एक छोटी सी इंपॉर्टेंट बात है कि बुक रीडिंग हम करते थे जो बहुत से school अब कर रहे हैं, लेकिन बहुत स्कूलों ने छोड़ दिया। अब उस स्कूलों में क्या है, आपको बुक रीडिंग क्या सिखाती है? Imagination, how well you can imagine yourself. और वो उस इमेजिन से आप अपने आप को इन्विजन करते हैं आज से पाँच साल के बाद या दस साल के बाद, where do I see myself. तो मैं अपने आप को कहाँ देखता हूँ, this is what really matters. तो अगर हमारे बच्चे को वो ख्वाब ही नहीं देख पा रहा, वो समझ ही नहीं पा रहा कि मैंने आगे क्या करना है, क्या करेंगे। और एक और चीज़ है आप जो मैंने आजकल के बच्चों में देखा, माँ बाप इम्पोज करते हैं अपने डिसीजंस, जिसकी वजह से बच्चा कहता है अच्छा, और माँ बाप की वजह से वो आप ये चीज़ कर रहे होते हैं। मैं फ्रेशमैन करवाता हूँ अपनी यूनिवर्सिटी में, तो डॉक्टर से बन रहे, हाँ जी, जो फ्रेशमैन जो पहला आता है कि जिसमें आपका confidence बिल्डिंग, थोड़ी सी आपकी सॉफ्ट स्किल्स, आपके पहले सेमेस्टर से पहले बच्चों को ज़रा थोड़ा बहुत आप इन्फॉर्मेशन देते हैं अपनी confidence बिल्डिंग के लिए। तो वो मैंने उनसे कहा अच्छा जी कितने बच्चे हैं जो अपने अब्बू की वजह से डॉक्टर बन रहे हैं? बहुत से लोगों ने हाथ खड़ा किया।
मैंने कहा अच्छा कितने बच्चे हैं जो कि अम्मा की वजह से कि अम्मा डॉक्टर नहीं बन सकी तो मैं डॉक्टर बन रही हूँ। उन्होंने कहा जी मेरी अम्मा नहीं बन सकी तो उन्होंने कहा मेरी बेटी। तो एक बच्चे ने हाथ खड़ा किया, उन्होंने कहा जी मैं अपनी खाला की वजह से डॉक्टर बन रहा हूँ। तो मैंने कहा क्यों? कहते खाला ने कहा है कि ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੂੰ डॉक्टर नहीं बनेगा मैं ਤੈਨੂੰ ਧੀ नहीं देनी। तो हमारे लिए तो हमारे तो हमारे लिए अब आप सोचें कि उस बच्चे का जो जो जिंदगी है वो डॉक्टर बन रहा है सिर्फ शादी करने के लिए कि जी हमने डॉक्टर बन जाते तेरे डॉक्टर के साथ। अब उसका जो जो उसके जिंदगी में होगा तो उसने तो किसी चीज को नहीं देखना, वो तो वही वाली बात है कि पास होता जाऊंगा और जिंदगी में बनता जाएगा और मेरे नाम के साथ डॉक्टर लगेगा तो बस मेरी खाला की बेटी मुझे मिल जाएगी। This is what my life is, that's it. लेकिन आप अपने आप को ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखते हैं तो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में आप कहाँ देख रहे हैं कि यार मैं इससे क्या करूँगा, कितने लोगों के साथ मैं बैठूंगा, कितने से नई चीज़ सीखूंगा, कोई नया काम डेवलप करूँगा। ये चीज़ कहीं नहीं आती। और क्रिएटिविटी और इनोवेशन जो है जी वो उसी वक्त ही आएगी जिस वक्त आप दिल से चीज़ें करेंगे। फॉर एग्जांपल आपको अगर आप, अ, मैं आपको दिखूं तो आप कहते हैं कि जी this is the field that you were into, for example making people beautiful, मतलब यहाँ पे आया कि आप उनको डेवलप करते हैं, तो वो आपकी एक अर्ज थी कि जी मुझे ये करना है, आपकी शायद डिग्री इससे डिफरेंट होगी, but but then you said कि यार this is one thing that I have explored myself to that extent कि this is how I can facilitate people and that's what you are doing. और वो आपने यूनिकनेस पहचान के अब दुनिया आपको इस तरह से पहचान रही है।
सो, आप ये कह रहे हैं कि degree is actually to earn,
हाँ जी,
ठीक है, और जो आपकी ज़िंदगी की तमाम स्ट्रगल है, आपकी घर के अंदर आपकी जो परवरिश है, वो is to make you a good human being.
अल्लाह करे जी सारे गुड ह्यूमन बीइंग बन जाएं, वरना सबका जो अभी कॉन्टेक्स्ट है वो यही है कि हमने कमाना कैसे, सिंपल कमाना और कुछ भी नहीं है कि हम ये पढ़ाई कर रहे हैं और इस पढ़ाई के बाद इतने हज़ार या इतने लाख रुपए की जॉब मिलेगी, that's it. ये आधे से ज़्यादा 90% बच्चा यही समझता और मैं बिज़नेस करूँगा और बिज़नेस करके ये, कोई ये नहीं कहता कि यार मैंने अपने आप को ग्रो कैसे करवाना, मैंने अपने आप की लर्निंग कैसे करनी है, मैंने अपने आप को देखना कैसे। मैं नॉर्मली कंटेंट बनाता हूँ जी, तो मेरे लिए ज़हन में एल I F E से लाइफ का जो कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है, आप सारी ज़िंदगी लर्न करते हैं, उसके बाद आप इनोवेट करते हैं कि कोई नई से नई चीज़ दुनिया को बताते जाएं क्या है। F is for friends and family, और ई से आप अपने आप को एंटरटेन करते हैं with the things that you love to do. For example अगर आप कहते हैं कि मुझे पढ़ना अच्छा लगता है तो फिर आप किताबें पढ़ते हैं। कोई कहता है मुझे रिलीजन अच्छा लगता है तो आप रिलीजन को एक्सप्लोर करते हैं। कोई कहता है मुझे म्यूज़िक अच्छा लगता है तो आप उनमें से जाते हैं। तो अगर आपका पैशन और आपका प्रोफेशन एक है तो इसका मतलब है you have have an amazing personality. अगर आपका पैशन और प्रोफेशन एक नहीं है तो वो स्प्लिट है और आपकी पर्सनालिटी वैसे ही लोगों को समझ आ जाएगी कि आप आठ नौ से लेकर पाँच बजे तक कुछ और हैं और पाँच बजे से लेकर बारह बजे तक रात को कुछ और हो जाते हैं। तो आपने अपने आप को आप कैसे डेवलप कर रहे हैं, कैसे देखते हैं, तो वो बच्चों को वो चीज़ें समझानी ज़रूरी हैं। और हमारे टाइम पे होता था आपका कि डॉक्टर बन जाओ या इंजीनियर बन जाओ, सी एस एस कर लो या Teacher बन जाओ, मतलब ये वाली ये वाले प्रोफेशन से। तो अब आकर बच्चों के पास बहुत सी चीज़ें हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं वो कहते हैं यार ठीक है कंटेंट डेवलप कर सकते हैं, ग्राफिक्स बन में आ सकते हैं, जो दिल चाहेगा आप सोचते हैं आप करने हैं, और उसके ऊपर when you start innovating in that particular profession और आपको वो अच्छा लगता है तो आप बहुत मज़ेदार किस्म की अपनी ज़िंदगी को फोकस भी कर सकते हैं और डेवलप भी कर सकते
क्योंकि बहुत सी दफ़ा ऐसा भी होता है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो हाईएस्ट अचीवर्स होंगे शायद अपने स्टडीज़ वगैरह में, लेकिन जब वो उस मुकाम पर पहुंचते हैं तो उसके बाद वो अपना चेंज कर देते हैं।
हैं। हाँ जी,
और चेंज करने का शायद मकसद यही होता है कि वो वो नहीं चाहते जो कि उनसे एक्सपेक्टेड है।
एग्जैक्टली जी, एक ये भी एक्सपेक्टेड है और दूसरी बात ये है कि उनको किक ही नहीं मिलती इसके बाद कि अब आगे मैंने क्या करना है ज़िंदगी में। अब फॉर एग्जांपल अगर आपने चार्टर्ड अकाउंटेंसी करनी है और चार्टर्ड अकाउंटेंसी दो परसेंट लोग जो हैं वो कर रहे हैं, मतलब उनका जो सक्सेस रेट है दैट्स अबाउट टू परसेंट, तो वो हंड्रेड में से टू परसेंट लोग जो हैं वो बन रहे होते हैं। लेकिन by the time when you reach that pinnacle of your life there are many things that you have you have sacrificed yourself for, और उनके बाद वो चीज़ शायद आपके बच्चे या आपका ख़ानदान एंजॉय कर रहा होता है, आप अपनी ज़िंदगी की वो चीज़ें वो लाइफ एंजॉय नहीं कर पाते। So you need to enjoy each and every phase of your life. अब phase of your life enjoying का मतलब क्या है? When you are in your teen age, that's just divide work and just start working on that, that's it. आजकल हमारे ज़माने में तो स्मार्ट वर्क नहीं था, आजकल के बच्चों में स्मार्ट वर्क है। और आपने जो डिग्री की बात की वो आ, पिछले ज़माने की बात होगी जी डिग्री। अब आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करें तो स्किल सेट इज़ नीडेड. तो आपके पास सिर्फ स्किल सेट है। और मैं आ, बच्चे जितने भी आप देख रहे हैं या पेरेंट्स भी देख रहे हैं, तो मैं उनको एक बात बताता हूँ कि आपकी ज़िंदगी तीन चीज़ों को पे मानी जाती है, आपका अखलाक, आपका किरदार और आपका हस्ब कमाल। आपका अखलाक क्या है, आप अपने छोटों से कैसे बात कर रहे हैं, बड़ों से कैसे बात कर रहे हैं, ये आपको डिटर्मिन करता है एज अ पर्सन। आपका किरदार ये बताता है अगर आप उस जगह पे नहीं हैं और लोग आपके बारे में क्या बात कर रहे हैं, दैट इज़ व्हाट. और मैं तो आजकल बड़े वो लाइटर नोट पे भी बात करता हूँ, आपका किरदार या तो आप जानते हैं या अल्लाह जानता है या आपका फ़ोन जानता है <laughs> या आपके फ़ोन में क्या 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 कुछ पड़ा हुआ है वो आपके किरदार को डिपिक्ट कर लेगा और आपको बिल्कुल चीज़ें समझ आ जाएंगी। और जो तीसरी चीज़ है जी वो है आपका स्किल सेट। जो स्किल सेट है, आपको क्या आता है।
और आप क्या है, आजकल के जितने टीनेजर्स हैं वो अगर इस चीज़ के ऊपर आइडेंटिफाई कर लें कि मैं अपने इस स्किल सेट से अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हूँ या सकता हूँ, तो start working on that particular skill set.
And I think उसमें थोड़ा सा ये भी ऐड कर दिया जाए कि वो स्किल सेट जो है ना वो फिर इम्पार्ट भी होना चाहिए।
जी, और इम्पार्ट भी, और उसको स्पेशलाइज भी करके आए। मतलब ये नहीं, देखें दुनिया में अ, हम जो कहते हैं ना कि जी आम बंदे की कोई कोई सक्सेस नहीं है। सक्सेस वही है कि आप ओनली वन होंगे तो आपका सक्सेस है। ओनली वन जिंदगी में होना बहुत ज़रूरी। आप क्लास के अंदर हैं, नंबर वन ना आए, आपको शायद या तो अपनी क्लास में वो बच्चा या बच्ची याद होगा जो नंबर वन आती है, या आपको वो बच्ची याद होगी जो सबसे ज़्यादा शरारतें करती है। वो इसी तरह ही ज़िंदगी में चलता है कि जो लोग दोनों तरफ से आपको बेहतर तरीके बना रहे होते हैं वो उनके लिए आना चाहिए। बच्चे जी, जो अगर हम दोबारा failure के ऊपर ही मैं आपके पास थोड़ा सा एक आइडिया उनमें से बना लूँ, एक बच्चे को एक आइडिया दिया जाता है कि बेटा तुमने इतने परसेंट नंबर लेने हैं, और वो उसने परसेंट नंबर नहीं लिए तो वो उस परसेंटेज के साथ क्या होगा, वो इतना गिल्ट में चला जाएगा बच्चा, वो डिप्रेशन में चला जाएगा, उसकी पर्सनालिटी ख़त्म हो जाएगी।
पर्सनालिटी उसकी ख़त्म।
अब एक फिल्म थी आपा थ्री इडियट्स, उस फिल्म में एक डायलॉग था जिसमें वो बाप कहता है कि तुमने जब इंजीनियरिंग तुम कर रहे थे तो उस वक्त तुम्हारा 94% मार्क्स आए थे, और जब तुमने वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करनी शुरू की तो तुम्हारे कितने परसेंट आए? उसने कहा जी 90%, 91%। तो कहते देखें जी 94 से ठक नीचे 91% पे आया। अब आप सोचें कि वो दोनों डाइवर्सिफाई कर रहा था, वो बच्चा माँ बाप का ख्वाब भी पूरा कर रहा है और अपना भी, और वो नाइन्टीज़ में है। तो उनका वालिद ये बात कहता है कि आज से पाँच साल के बाद जब तुम अपने क्लास फेलोज को बड़ी गाड़ी और बड़े घर में बैठा देखोगे तो तुम डिप्रेस हो जाओगे। तो वो कहता है कि अब्बा घर छोटा होगा, गाड़ी छोटी होगी, लेकिन अब्बा मैं खुश रहूँगा। हमारे में ना अब्बा खुश रहने का तो कॉन्सेप्ट है ही नहीं। हमारे में तो यहाँ पे पैसा खुशी दे सकता है, या माशाल्लाह रिलेशनशिप जितने भी बना लो कि जी आगे कि जी या तेनू भी लव you ते तेनू भी लव you ते तेनू भी लव you, तो वो लव you कर करके तो जिंदगी जो
There, there is a positivity to it.
क्या ये कि लव you की?
हाँ।
हाँ कर, बिल्कुल कर सकते, वो हर एक को कह सकते हैं, वो हर एक को अलग अलग उसमें बिल्कुल कह दे। लेकिन लव you मैं जो कहता हूँ ना जी, Y O U, that is love your own uniqueness.
वाह।
Y O U is your own uniqueness, you you need to love your own uniqueness, क्योंकि दुनिया ने तो नहीं प्यार करना, आपने अपनी यूनिकनेस से खुद प्यार करना है। तो जो आप हैं, आपके जाने के बाद दुनिया आपको किस यूनिकनेस पे याद करेगी वो आपने डेवलप करना है। तो it means that you are the most successful person in this world, and success is not about quantity, quantifiable नहीं है। Success is all about quality, कि आप अपने आप खुश कितना होते हैं, सेटिस्फाई कितना रहते हैं आप।
कितना लोग, वो इशफाक साहब बात करते थे ना कि जी लोगों में वही लोग जिंदा रहते हैं जो खैर बांटते हैं। खैर बांटना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप, बहुत से बच्चे हैं जो असाइनमेंट्स बना रहे होते हैं और असाइनमेंट्स बना के एक ही बच्चे ने माशाल्लाह छः लोगों की असाइनमेंट्स बनाई हुई हैं, तो मैं उनको कहता हूँ कि बेशक बेटा सौ दफ़ा बनाएं, लेकिन क्रिएटिविटी तो दिखाएं कि आप छः बच्चों के लिए छः डिफरेंट डिज़ाइन की चीज़ें लाएं ताकि Teacher को ना पता लगे कि भाई आपने छापा मारा हो। तो आप उसमें क्रिएटिविटी अपनी दिखा सकते हैं कि how well you can develop your ideas, you can develop yourself. तो यस, आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं। एंग्जाइटी क्यों है? हाय मारे गए, लुटे गए, काश मैं पढ़ लेता, काश मेरी ज़िंदगी में ये हो जाता। नहीं, ये वाली बातें नहीं होती, क्योंकि काश अगर आप आज से पाँच साल पहले भी आपको अपने आप से प्यार था, पाँच साल के बाद भी अपने आप से प्यार होगा, ये ज़्यादा ही हो जाता है जी बिल्कुल।
शायद ज़्यादा ही हो गया।
तो जब आपको प्यार अपने आप से है, पहले भी था तो अब भी है, इसका मतलब है यार आप नहीं पढ़े, आपने अपना टाइम गलत जगह पे दिया जिसकी वजह से आपने पढ़ाई नहीं की। So this is the time, आपने सीख लिया, आपको समझ आई, आप कर लें। मैंने आप जितनी डिग्रियां अब्बा के पैसे पे ली हैं तो वो जीपीए 2.52 या 62 ही आया हुआ है, इससे ज़्यादा नहीं है। जितनी जितनी डिग्रियां मैंने अपने पैसों पे ली हैं, क्योंकि मुझे दर्द था अपने पैसों का कि मेरे पैसे लग रहे हैं, तो उसमें 3.7 या 3.8 के साथ चल रहा है। और वो भी यही है कि शायद एज के हिसाब से भी आपको समझ आता है कि यार जब आप समझ जाएं और आपको ये लगे, और आप किसी के लिए काम नहीं कर रहे होते, किसी के लिए वो डिग्री नहीं लेते, आप अपने लिए ले रहे होते हैं कि यार मैं इससे कोई चीज़ सीख लूँगा, अच्छा यार ये मेरी चीज़ इस मेरे प्रोफेशन में मुझे काम आ जाएगी, यार ये शायद ज़िंदगी में इस जगह पे मुझे काम दे जाए। तो ये चीज़ें आपको आइडेंटिफाई अपने हिसाब से करनी पड़ती हैं, और अगर आप कर लें तो बहुत अच्छा है जी। मैं भी उस दिन एक ऐसे ही, it's not related to this, लेकिन लाइटर नोट में बात करने मैंने कहा, मैं कहा यार ज़िंदगी में मैंने दुनिया में पचास साल गुजार दिए। अब पचास साल जब मैंने मल्टीप्लाई किया जी तीन सौ पैंसठ दिन से, तो आठ हज़ार दो सौ पचास दिन बनते हैं। आप हम लोग कहते हैं इतना ज़्यादा time, that's eighteen thousand two hundred and fifty days in this world, that's it. और आपने क्या किया उन अठारह हज़ार दो सौ पचास दिनों के अंदर? उनको आपने सिर्फ समझना है और देखना है, और आप कहें कि यार मुझे अपनी लाइफ को आगे कैसे लेके चलना है। This is what I think success is all about. Failure तो होता ही होता है, और अगर आप फेल नहीं होंगे तो आपको सक्सेस का मज़ा नहीं आएगा। आपको, आप सारा वक्त ही ए ग्रेड लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, तो देयर कम्स अ टाइम जहाँ पे आप बिल्कुल ख़त्म होंगे और आपको समझ नहीं आएगा कि now what to what to do. और मोस्टली लोगों को फोर्टीज़ में ये वाला टाइम आता है, इतने सक्सेसफुल होते हैं फोर्टीज़ या फिफ्टीज़ में आके बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, कुछ समझ नहीं आ रही क्या करें, तो वो अपनी पूरी की पूरी अर्ज जीने की भी छोड़ देते हैं। तो वो बच्चे वो बच्चों के साथ मेंटल प्रेशर आपके आते हैं, बच्चे आपके साथ हैं, आपकी ज़िंदगी में और लोग आपके साथ आ गए, वो सब के सब आपको ऐसे देख रहे होते हैं कि यार now what.
हम्म, मेंटल प्रेशर आ जाए।
तो आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कि अगर मेरा प्लान ए कामयाब नहीं होता तो मेरे पास प्लान बी और प्लान सी है। तो वो प्लान बी और प्लान सी इज सक्सेस.
हम बच्चे जाते हैं जी बाहर, अभी आप देखें कि इतना बच्चा गया है, आ, ये आपने देखा कि ग्रीस में जो बच्चे जा रहे थे डंकीज बन के, जो बाकी गए, ये सब ने जी हर बच्चे ने 40-40 लाख रुपया दिया था। और अगर यही आइल्स करके चले जाते, पाकिस्तानी पासपोर्ट पे जाते और ये बताते कि पाकिस्तान का नाम रोशन करके पढ़े लिखे होके आप बाहर जा रहे हैं, कितनी अच्छी बात होती। It's the way that you think. तो failure में क्या कहते हैं, हम पाकिस्तान में काम नहीं करेंगे क्योंकि पाकिस्तान में हमें पैसा नहीं मिलेगा, हम वहां पे काम करेंगे मैकडॉनल्ड्स में जाके, तो इतने डॉलर मिलेंगे और डॉलर में से इतने हम खुद कमाएंगे, बाकी हम घर भेज देंगे। और हमारे भी कहेंगे कि चौधरी साहब का पुत्र जड़ा है जी वो उत्थे बाहर बाहर पढ़ रहा है, बाहर उन्हें कमाल किया, बेशक पेट्रोल पंप पे काम कर रहा है, अगर इधर वो काम करेगा तो आप कहते हैं कि जी काम खराब है। तो failure is all जी के honour and fame from no condition rise, act well your part, there all the honour lies.
वाह, बस ये तो बहुत ही प्यारी बात आपने बता दी।
That's how.
बस एक चीज़ on the lighter note कि वो आपकी जो खाला का बेटा था उसकी शादी हुई फिर?
Ji जी किसकी जी?
वो जिसने मेडिकल करना था खाला की बेटी के लिए।
हो गई जी, जी उसकी शादी भी हो गई जी। अब कोई ना कोई खुशी से जिंदगी गुजार रहे होंगे <laughs> क्योंकि क्योंकि जी वो आप देखें कि जो जिसने अपनी जिंदगी में जो बना लिया ना कि मुझे यहाँ तक पहुंचना है, वो हर तरह से वहां तक पहुंच जाएगा। और आपकी आपकी डेस्टिनेशन। और एक चीज़ और है जो मैं बच्चों को भी सबको ज़रूर बताऊंगा, माँ बाप को अपने ख्वाबों के साथ कम्युनिकेट करवाएं। माँ बाप की दुआएं बच्चों के लिए बहुत लगती हैं। आप अगर मैं बहुत से स्कूलों से बात करता हूँ, यूनिवर्सिटीज़ में जाता हूँ, मैं हर Teacher को कहता हूँ खुदा का वास्ता है माँ बाप से बच्चों को जोड़ के रखें। और मेरी एक स्टूडेंट आई जी मेरे पास, उसने मुझे कहा कि मेरी अम्मी का एक्सीडेंट हो गया और मेरा फाइनल एग्ज़ाम है, what should I do? तो मैंने कहा दुनिया आपको यही कहेगी कि बेटा फाइनल एग्ज़ाम दे के जाओ। मैंने कहा बेटा मेरी माँ अल्लाह के पास चली गई है, माँ के पास चले जाओ, फाइनल एग्ज़ाम तो होते रहते हैं, कोई मसला नहीं है, जन्नत कमाने वाला टाइम है, जन्नत माँ की खिदमत कर लोगी, ये बाद में ज़िंदगी में होगा, इनके साथ दुनिया में जीती रहोगी तो कोई ना कोई दोबारा आके ये काम हो जाएगा, निकल जाओगी। तो माँ बाप से प्यार बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये एक ऐसा रिश्ता है बच्चों कि जिसमें आपको कुछ भी कहें, कुछ कोई बात नहीं है, आप जाएं, बैठें, गपशप लगाएं, उनको उनके साथ प्यार मोहब्बत। और आप कभी सोचिएगा कि आप सिर्फ मदर्स डे और फादर्स डे के ऊपर सिर्फ माँ बाप के साथ तस्वीरें लगाते हैं, जब वो चले जाते हैं इस दुनिया से तो फिर आपको एहसास होता है कि आपकी बहुत कम तस्वीरें थी अपने अब्बा के साथ, बहुत कम तस्वीरें थी अपनी अम्मा के साथ। आप सोचें आप, मेरी माँ की जब डेथ हुई तो मैंने सबसे पहले अपनी माँ के पैर चूमे उस वक्त। तो जब अम्मा के पास आए तो मुझे तो मुझे आया, मुझे कहा यार ये नहीं मिलेगा। तो जब ये चीज़ नहीं है तो वो चली जाती है, तो वो हमें एहसास इस बात का नहीं होता। और आप सोचें कि मेरे अब्बा की जब डेथ हो एक दिन पहले अब्बा ने मुझे बुलाया और मुझे कहा प्रोफेसर साहब यार तू मेरा दिल चाह रहा है तेरे से मिलने का, आ जा। तो अब्बा की आठ दिन के बाद बर्थडे थी, तो मैंने डैड को कहा, मैं कहा डैड मैं ना ट्वेंटी सिक्स को, नाइनटीन्थ की बात है, नाइनटीन फरवरी की, मैं कहा डैड मैं ट्वेंटी सिक्स को आपके पास आ जाऊंगा, तो फिर ट्वेंटी एट्थ को आपकी बर्थडे इकट्ठी मनाएंगे। He died on twentieth February, I didn't go. तो वो, वो इतनी चीज़ें होती हैं, इतनी चीज़ें, मैं इसको failure मानता हूँ। ये चीज़ें failure हैं। आप अपनी ज़िंदगी में जब पीछे मुड़ के देखेंगे ना और आपने अपने माँ बाप के साथ कोई ना कोई इस तरह की कंसिडरेशंस हुई हुई हैं जिसके ऊपर आपको ये समझ आता है कि when I look back और वो रिग्रेट्स हैं, they are the actual failures of your life.
regret है,
इसके बाद मतलब दुनियावी failure doesn't matter, जो failure है वो आपके इमोशनल हैं, आपकी कंसिडरेशंस हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के अंदर उनको कैसे देखें।
अदरवाइज
अगर हमें अकेला रहना होता ना अब्बा, तो हमें दुनिया में अकेला ही छोड़ता है कोई। हमें लोगों के साथ रहने की बात की है, तो रहने के साथ क्या है कि लोगों ने हमें बोलना भी है, कहना भी है, हमने उनके साथ प्यार और मोहब्बत भी रखना है, और उसी में ही अल्लाह ने दराजी उम्र भी रख दी कि यार रिश्तेदारों के साथ बनाओगे दराजी उम्र। माँ बाप, बहन भाई, ये वो प-, लोगों के रिश्ते हैं जो कि आपको, हम सिर्फ लड़ाइयों में ख़ुद को ख़त्म कर देते। तो मेरे साथ है, I have had a great time with my dad, with my mom, लेकिन वो there is, there is a regret. और मैं हर बच्चे को, मैं आप, आप ये मैंने शायद, अ, ऑन स्क्रीन ये फर्स्ट टाइम मैंने ये बात की है कि this is what I, I feel कि I would have gone, I, I should have gone at that time, और मैं जाके अब्बा को मिलता, हग कर लेता, तो वो बाद में जाने के बाद ना वो चीज़ वो नहीं होती। तो मेरे अब कोई भी मेरा स्टूडेंट मुझे कहता है यार मेरे अब्बा मुझे बुला रहे हैं, तो मैं कहता चला जा, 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 मेरे को फ़ौरन जा, क्योंकि ये वो, ये वो चीज़ें हैं जो कि शायद आपको दुनिया का कोई मोटिवेशनल स्पीकर भी ये बात नहीं बताएगा, कोई Teacher भी नहीं बताएगा। That is your relation to your parents, because आप अपने अम्मा अब्बा की आइडेंटिटी होते हैं। तो बस सिर्फ इस बात का ध्यान रखें कि आपकी वजह से आपके अम्मा अब्बा का सर ना झुके, बस ये ज़िंदगी में आप सोच लेंगे, ये failure से बच जाएं, बाकी दुनिया के जितने मर्जी failure है उनकी टेंशन नहीं होती।
एक क्वेश्चन मेरे जहन में आता है हसीब के आप क्या एडवाइस देंगे उन पेरेंट्स को जो uh, अपने बच्चों को uh, उनका failure देख रहे हैं और वो उसको किस तरह से टैकल करें?
फिर आप ये ना बड़ी एक, मतलब I being a father myself, मुझे बड़ी चीज़ें डिफरेंट लगती हैं, और वो डिफरेंट इस वजह से कि आप अपने बच्चों को समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि यार ये चीज़ तेरे लिए ठीक नहीं है, यार ये चीज़ तुम इसको देख लो, यार इसके ऊपर सोच लो, लेकिन वो उस पैशन से नहीं जा रहे होते जिस पैशन से माँ बाप समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं। मुझे ये लगता है कि हमें अपने बच्चों को के लिए हमें रिएक्टिव नहीं होना। मतलब हमने कहा ओह मेरे से ये हो, ओ तुम तो ऐसी हो, तुम्हारी जिंदगी में तो यही रह गया, मेरी जिंदगी खराब हो गई, किस तरह की औलाद मिली। वो कहते हैं वो हाँ, वो कहते हैं ना वो कोई, कोई कुछ भी नहीं है, मेरी औलाद ये होगी वो होगी, वो बोल दिया।
इतना मैंने किया।
अब उसके बाद बेशक आप जाके सॉरी कर लें, बेशक जो मर्जी कर लें, लेकिन वो आपके बच्चे के ज़हन में तो आ गया मेरे अब्बा ने मुझे ये कहा था। तो मेरा ख्याल है कि तीन तरीके से समझाया जा सकता है, एक जगह से डरा के, या प्यार से, या एक दफ़ा पे हंसा के। हंसा के समझाने का मकसद क्या है कि आप अपनी कहानी सुना के दूसरों को बताते हैं कि यार ऐसा ना करोगे तो चीज़ बेहतर हो जाएगी।
हम्म, वरना देखो क्या हुआ।
या हमारे साथ देखें कि जी क्या हुआ, और अगर आप अपने मतलब चाचू के साथ भी अगर आप मैं मैं अपने आप को कंपेयर करो तो यार वो देखे वो पढ़ रहा था, उसने ज़िंदगी में अपनी बनाया, तो he is a better person.
हाँ।
वो एक चीज़ अच्छी बात कर रहा है, वो बेहतर इंसान है, तो आप उनकी तरह से अपनी चीज़ों को देख लें। और हाँ, अपने आप को कम्युनिकेट ज़रूर करें। और माँ बाप को ना जी अ, कहानियाँ सुनानी आनी चाहिए, क्योंकि आप याद है कि नानियाँ दादियाँ पिछले ज़माने में कहानियाँ सुनाती थीं। आजकल तो वो मोबाइल्स ने ले लिया वो सारी जगह कि नानी दादी जब बैठे हुए हैं या सो रहे हैं तो वो बच्चों के साथ तो वो कहानियाँ सुना के सोया। अब उस कहानी में कहीं ना कहीं को वैल्यूज़ आ जाती थी, कहीं ना कहीं मोरालिटीज़ आ जाती थी जो वो बच्चों को सिखाई जाती थी।
हम्म, सबक था एक।
सबक था। अब आप एक और चीज़ है कि आपका बच्चा बैठा हुआ अगर आपको कह रहा है हाय डैड, तो आप उसको जुत्ती ला लें तो उसको बेशक मारते हैं, क्योंकि आप जब घर में एंटर हुए हैं तो your children should stand up for you. और से सलाम अलैकुम।
से सलाम अलैकुम।
और एक और बात जी, बेटियां हमारी ना आपा, मैं मेरी अपनी बेटी के लिए भी मैं ये करता हूँ, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हम ना बेटियों को अगर वो प्यार घर से देंगे तो वो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, वो अपनी अगली ज़िंदगी में भी कॉन्फिडेंट रहेंगी। तो when your daughter enters the room you just need to stand up. एक फीलिंग रिस्पेक्ट की सिर्फ अपनी बेटी को दे दें और उसको ये अंदाज़ा होगा कि मेरे घर वाले मुझे कितनी रिस्पेक्ट दे रहे हैं, तो आगे भी वो ये चीज़ को डिमांड करेगी। लोग क्या होता है वो घर पे भी वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही होती, आगे भी नहीं होती, तो हमारी बेटियां कॉम्प्रोमाइज़ कर रही होती। और
यहाँ पर मुझे एक हदीस याद आई कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अपनी जगह से उठ जाते थे जब हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा तशरीफ़ लाती थी।
चलो जी बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल
तो ये रिस्पेक्ट जब एक आ, हमारे प्रॉफिट जो कि रहमतुल आलमीन है, तो अगर वो रिस्पेक्ट दे रहे हैं अपनी बेटी को, खड़े हो रहे हैं, अपनी जगह पे बिठा रहे हैं, तो हम कौन हैं?
बिल्कुल ऐसे ही ठीक है, रहमतुल आलमीन, तो उन बिल्कुल ऐसे ही जी। एक और चीज़ आपा जो पेरेंट्स को करनी चाहिए, पेरेंट्स को डिसीजन मेकिंग बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलप करनी चाहिए
बचपन ही से।
बचपन। और वो कहाँ से डेवलप होगी कि आपने अगर कोई ड्रेस लेना है, दो ड्रेस दिए हैं, तो उनमें से कहें कि यार प्लीज़ तीन ड्रेसेस ले आएँ और उनमें से चूज़ करें कौन सा आपको चाहिए। हम ना बच्चों के प्यार में कहते हैं तीनों ही ले ले बेटा, तो जस्ट टेक वन, आपको वो चीज़ों का डिसीजन का पता लगेगा और आपका बच्चा डिसाइड करेगा कि मुझे इनमें से क्या चीज़ चाहिए। इसीलिए वो अपनी ज़िंदगी में भी डिसाइड करेगा कि ये मेरे पास तीन प्रोफेशंस हैं, इसमें से मुझे कौन सा प्रोफेशन करना है, ये पाथवे है जिस पे मुझे जाना चाहिए और मुझे क्यों जाना चाहिए। तो ये डिसीजन मेकिंग जो है वो पेरेंट्स कम से कम इस चीज़ पे ज़्यादा डेवलप करेंगे तो I think that they can have a better understanding with their children. और मैंने अब अब्बा से भी जी लड़ाइयाँ थी, मेरे बेटे की भी मेरे से लड़ाइयाँ हैं, वो माँ बाप की लड़ाइयाँ रहती हैं वो, लेकिन जब आप माँ बाप बनते हैं तो आप ज़्यादा सबमिसिव हो जाते हैं, आप कहते हैं अच्छा यार this is your life, live it. तो हम उनके लिए अपनी बहुत सी चीज़ों को सफ़र कर देते हैं और छोड़ देते हैं। यही प्यार है जी, यही प्यार और मोहब्बत है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं
थैंक यू सो मच, आपने कितने प्यार से सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया।
है। आपका बहुत शुक्रिया आपका, thank you very thank you very much.
बहुत शुक्रिया।
क्या आप जानते हैं कि ये सब कुछ आपके तआवुन से ही मुमकिन हो सका है? अपनी ज़कात और अतियात Depilex स्माइल अगेन फाउंडेशन को दें ताकि ये मुस्कुराहटें यूं ही बिखरती रहें।